Hello everyone, this is Purnima from Subharti computer classes. आज की वीडियो में हम व्यू टैब के बारे में जानेंगे कि व्यू टैब के ऑप्शन किस तरीके से यूज़ होते हैं। इसके पहले के टैब हम कंप्लीट कर चुके हैं, जैसे होम टैब, इंसर्ट टैब। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखे हैं तो मैं उनका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, आप वहां से उन्हें देख लीजिए। और आज से हमारा MS Word कंप्लीट हो जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का टॉपिक व्यू टैब। देखिए इसका सबसे फर्स्ट ऑप्शन हमारा क्या है, रीड मोड। तो नाम से ही पता चल रहा है कि रीडिंग मोड पे हमारा ये वर्क करेगा। तो देखिए अभी यहाँ पे हमारा एक डॉक्यूमेंट ओपन है, इस पे नॉर्मल सा टेक्स्ट लिखा हुआ है, हम इसको रीड मोड पे कर देंगे। तो जब रीड मोड पे देखिए हम ऑन कर रहे हैं तो यहाँ पे आप देखेंगे कि हमारा कर्सर जब होगा तो कुछ भी ब्लिंक नहीं कर रहा है। ब्लिंक नहीं कर रहा मीन्स आप कुछ भी इस पर लिख नहीं सकते, आप कुछ भी इसे डिलीट नहीं कर सकते। तो देखिए यहाँ पे किसी भी तरीके का क्लिक हमारा नहीं ले रहा है, इसने केवल इसको रीड मोड पे रखा है। तो रीड मोड पे जब रहेगा तो केवल रीडिंग के लिए रहेगा। आपके देखिए पेज की विड्थ काफ़ी बढ़ जाती है, तो आपका डॉक्यूमेंट जो होगा आपको रीड करने के लिए इजी फॉर्मेट में शो करता है। तो हम इसको यहाँ पे व्यू पे जाके इसको एडिट डॉक्यूमेंट पे क्लिक कर देंगे। तो देखिए एडिटिंग मोड पे आ गया। अब देखिए यहाँ से हमारा कर्सर है ब्लिंक कर रहा है, तो इसको आप कुछ भी अगर आप डिलीट करना है या वापस इसको लाना है तो आप इस पर चेंजमेंट कर सकते हैं। बाय डिफ़ॉल्ट हमारा किस पे रहता है, प्रिंट लेआउट फॉर्मेट पे रहता है। आप जब भी वर्क करते हैं, अगर आपका पेज आपको नॉर्मल नहीं दिखता है तो आप यहाँ पे प्रिंट लेआउट फॉर्मेट पे करेंगे तो ये नॉर्मल आपका पेज आपको दिखेगा। नेक्स्ट है हमारा वेब लेआउट। वेब लेआउट पे देखिए जब हम क्लिक करते हैं तो हमारे पेज की विड्थ काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती है। अब आपको कुछ भी यहाँ पे अगर देखना है तो आप यहाँ पे अपने टेक्स्ट को देख सकते हैं, कुछ भी ऐड करना है तो देखिए इस पे ऐड भी कर सकते हैं, आप यहाँ से डिलीट भी कर सकते हैं। ये वेब पे अगर हम नेट पे अपलोड करेंगे तो किस तरीके से हमारा पेज यहाँ पे शो करेगा। तो ये वेब लेआउट है, हम इसको अगेन प्रिंट लेआउट फॉर्मेट में कर देंगे। अब इसके बाद देखिए हमारा क्या है, आउटलाइन है। आउटलाइन क्या होता है कि जब भी आपको अपने पैराग्राफ को, अपने टेक्स्ट को बुलेट्स के फॉर्मेट में शो करना होगा तो आप आउटलाइन पे क्लिक करेंगे। तो देखिए बुलेट के फॉर्मेट में आ गया है। अब इस पे एक ऑप्शन और है कि जैसे आप लेवल्स में कोई चीज़ दिखाना चाहते हैं कि मेन हेडिंग आपकी शो करे और जो उसके अंदर की सब हेडिंग्स हैं वो आपको नहीं दिखानी है। तो जैसे हम नॉर्मली यहाँ पे ले रहे डेज़ और हमने एंटर किया, यहाँ पे लिखा संडे, मंडे, इस तरीके से कुछ डे हम लिख लेंगे। तो देखिए जो डेज़ हमने यहाँ पे लिखा है इसको हम यहाँ पे सेलेक्ट कर लेंगे। तो देखिए हमने इसको सेलेक्ट कर लिया और देखिए ये बॉडी टेक्स्ट है कि अभी नॉर्मल टेक्स्ट के जैसे ट्रीट करेगा। यहाँ पे इसको हम बनाने बना देंगे लेवल वन। तो देखिए लेवल वन में आ गया। अब जो ये हमने संडे मंडे ट्यूसडे लिखा है इसको हम सेलेक्ट करेंगे और इसको कर देंगे लेवल टू में। तो ये सब हेडिंग के जैसी हमारी ट्रीट होंगे। अब यहाँ से इसको हम ऑफ कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे डेज़ पे जब हमने क्लिक किया तो ये ऑफ है। अब हमें देखनी है कि इसके कौन कौन से पार्ट्स हैं, इस पर आप डबल क्लिक करिए तो देखिए संडे मंडे ट्यूसडे। तो इस तरीके से आप जो मेन हेडिंग बनाएंगे, मेन हेडिंग का कंटेंट आपको हाइड करना है तो आप हाइड कर सकते हैं, ओपन करके आप देख सकते हैं, और बाकी जो आपका कंटेंट होगा बुलेट के फॉर्मेट में शो करेगा। तो ये है हमारा आउटलाइन। हमें क्लोज़ करना होगा, हम क्लोज़ आउटलाइन व्यू करेंगे। यहाँ पे देखिए आउटलाइन जो हमारी है क्लोज़ हो गई है। हम यहाँ से इसे डिलीट कर देंगे। अब इसके बाद देखिए हमारा क्या ऑप्शन आता है ड्राफ्ट का। जब हम ड्राफ्ट पे क्लिक करेंगे तो देखिए हमारा टेक्स्ट इस तरीके से आएगा, केवल यहाँ पे हमें रूलर शो करेगा। अब इसके बाद क्या है, अगर हम कोई भी शेप, कोई भी ऑब्जेक्ट इंसर्ट कराते हैं तो ड्राफ्ट पे हमें नहीं शो करेगा। चलिए प्रिंट लेआउट पे जाते हैं और इंसर्ट पे जाके कोई शेप यहाँ पे देखिए हम इंसर्ट करा रहे हैं। हमने ये रेक्टेंगल लिया और इसको यहाँ पे ड्रॉ कर लिया। अब हम जब व्यू पे जाएंगे और देखिए ड्राफ्ट पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे हमारा जो ऑब्जेक्ट होगा वो नहीं शो कर रहा है। देखिए केवल ये टेक्स्ट के व्यू के लिए है ड्राफ्ट। तो जब हमें केवल टेक्स्ट देखना होगा, उसके ऑब्जेक्ट नहीं देखने होंगे, तो हम ड्राफ्ट पे जाके उसको व्यू करेंगे। तो अगेन इसको प्रिंट लेआउट पे क्लिक कर देंगे तो देखिए हमारा ऑब्जेक्ट यहाँ पे हमें शो कर रहा है। यहाँ पे इसको हम डिलीट कर देंगे। अब इसके बाद देखिए हमारा क्या है, इमर्सिव रीडर। इमर्सिव रीडर क्या होता है, डिफरेंट टाइप के आपको यहाँ पे व्यू मिल जाते हैं। अभी क्या है, कॉलम विड्थ में दिख रहा है कि कॉलम विड्थ में इस तरीके से आ रहा है। देखिए वेरी नैरो है, नैरो करेंगे तो इस तरीके से है। तो डिफरेंट टाइप से है यहाँ पे, मॉडरेट है, वाइड है, जैसा भी चाहिए। तो यहाँ पे हम जाके अभी वेरी नैरो कर देंगे। अब यहाँ पे पेज का कलर अगर आपको चेंज करना है तो केवल दो ही कलर आपको मिलेंगे। अगर आपको हटाना होगा तो आप नन पे क्लिक करेंगे और एक देखिए ये कलर है, बड़ा लाइट सा है, और एक दूसरा ये ब्लैक में है। तो ये दो कलर आप यहाँ से यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको हटाना है तो आप नन पे क्लिक कर दीजिए। इसके बाद देखिए लाइन फोकस है कि आपको किसी एक स्पेसिफिक लाइन पे फोकस करना है कि बस वही लाइन दिखे। तो यहाँ पे जब वन लाइन पे देखिए हम क्लिक कर रहे हैं तो वन लाइन केवल रीड हो रही है, बाकी की जो हमारे यहाँ पे लाइन है वो नहीं दिख रही है। देखिए इस बटन पे जब हम क्लिक कर रहे हैं तो इस तरीके से एक एक लाइन हमारी आगे बढ़ रही है। तो ये वन लाइन है, ठीक है। यहाँ पे आप जाएंगे, यहाँ पे थ्री लाइंस पे जब क्लिक करेंगे तो एक बार में देखिए आपको यहाँ पे थ्री लाइन दिख रही हैं। तो इसे भी देखिए हम जब अप डाउन करेंगे तो थ्री थ्री लाइन करके हमें शो करेगा। और यहाँ पे लास्ट में क्या है, फाइव लाइन। फाइव लाइन पे क्लिक करेंगे तो एक बार में देखिए फाइव लाइन दिख रही हैं। अप डाउन करके जैसे भी हमें देखना होगा हम देख लेंगे। यहाँ पे हम नन पे कर देंगे तो जो एक लाइन को हाईलाइट करा था वो हटा देगा। इसके बाद देखिए टेक्स्ट स्पेसिंग है। टेक्स्ट के बीच का स्पेस हमें जब कम ज़्यादा करना होगा तो टेक्स्ट स्पेसिंग हम यूज़ करेंगे। अब इसके बाद देखिए क्या है, सिलेबल है। यहाँ पे सिलेबल्स जो हमारे होते हैं, जैसे कोई भी बड़ा वर्ड है उसे हमें इंग्लिश में कैसे रीड करना है तो ये हमें बताएगा। काफ़ी अच्छा ऑप्शन ये भी है। तो देखिए सिलेबल जब ऑन कर देंगे तो यहाँ पे देखिए जैसे वीडियो, ये हमारा पूरा वर्ड है, वीडियो एक वर्ड है तो वी I D vid कर दिया, ई ओ अलग इसने कर दिया वीडियो, जिसमें आपको रीड करने में ईजी रहे।
देखिए जैसे प्रोवाइड्स है तो जैसे पी आर ओ को इसने सेपरेट कर दिया, वाइट्स को अलग कर दिया, और जैसे डॉक्यूमेंट है डी ओ सी अलग कर दिया है, डॉक्यूमेंट। तो देखिए इस तरीके से ये यहाँ पे डॉट लगा रहा है कि रीड करने वाले को आसानी रहे। इसी तरीके से देखिए यहाँ पे प्रोफेशनली कितने अच्छे से इसने किया है कि प्रोफेशनली, तो इस तरीके से रीड करने में काफ़ी अच्छा रहता है ये। इसको यहाँ से हमें ऑफ़ करना है, ऑफ़ कर देंगे। रीड अलाउड हमारा वही है जो लास्ट वीडियो में मैंने बताया था कि हर एक वर्ड को वो रीड करके बताएगा। और यहाँ पे क्लोज़ कर देंगे तो ये वाला जो ऑप्शन हमारा है वो क्लोज़ हो जाएगा। अभी देखिए ये हमारा जो पेज है किस तरीके से वर्टिकल बार में शो कर रहा है, मतलब कि लंबाई में आ रहा है, ठीक है, लंबवत। तो ये हाइट वाइज शो कर रहा है, वर्टिकल शो कर रहा है। तो देखिए यहाँ पे जो व्यू टैब हमारा है इसके जो ऑप्शन है डिफरेंट तरीके से आपको व्यू करने की फैसिलिटी देते हैं कि आप कितने तरीके से यहाँ पे देखिए व्यू कर सकते हैं। वर्टिकल देखेंगे तो इस तरीके से दिखेगा, साइड टू साइड देखेंगे तो इस तरीके से आ रहा है। अभी हमारे पास एक पेज, हम थोड़ा यहाँ पे कंटेंट बढ़ा देंगे, हम कंट्रोल ए से कॉपी पेस्ट, कंट्रोल ए से सेलेक्ट किया, कंट्रोल सी से कॉपी किया। अब इसको हम यहाँ पे कंट्रोल we करके दो तीन बार कॉपी पेस्ट कर लेंगे तो हमारा यहाँ पे टेक्स्ट थोड़ा ज़्यादा हो गया है। अब देखिए यहाँ पे साइड टू साइड जब देखेंगे तो देखिए इस तरीके से साइड में ही आ रहा है। यहाँ पे देखिए हमारा हॉरिजॉन्टल स्क्रॉल बार आ रहा है, इस तरीके से आप देख सकते हैं। जैसे बुक आप पलट के देखते हैं पेज उसके, उस तरीके से आप यहाँ पे देख सकते हैं। ये साइड टू साइड है। वर्टिकल में करेंगे तो हमारा इस तरीके से आ जाएगा। इसके बाद देखिए हमारा रूलर का ऑप्शन है, तो इसको टॉप पे लेके जाएंगे। यहाँ पे देखिए ये जो साइन आपको दिख रहा है ये रूलर है, जहाँ से ये सेट होता है वहीं से हमारा टेक्स्ट लिखता है। इसको भी मैं प्रीवियस वीडियो में एक्सप्लेन कर चुकी हूँ कि रूलर हमारा किस तरीके से वर्क करता है। तो जहाँ से ये सेट होगा, अभी देखिए यहाँ से सेट है तो हमारा टेक्स्ट भी यहीं से लिख के आ रहा है। तो ये हमारा रूलर है, इसको हटाना है तो हमने रूलर यहाँ से हटा दिया है। अब जैसे ग्रिड लाइंस हैं, हमें ग्रिड लाइंस लगानी है, तो ये देखिए हमारे पेज पे यहाँ पे ग्रिड लाइन शो कर रहा है। अब बात आती है कि इसका यूज़ क्या है। तो इसका यूज़ ये है, जब भी आप कोई भी ऑब्जेक्ट इंसर्ट कराते हैं अपने डॉक्यूमेंट पे, कोई भी ऑब्जेक्ट मीन्स कोई भी शेप, तो आपको बिल्कुल बराबर से इंसर्ट कराने की फैसिलिटी मिलती है। जैसे इंसर्ट पे आए, यहाँ पे शेप पे आए और एक शेप यहाँ से हम ले लेते हैं, हमने इसको यहाँ पे ड्रॉ किया। तो जैसे हम इस तरीके से इसको ड्रॉ कर रहे हैं, कंट्रोल सी से कॉपी किया, कंट्रोल we से पेस्ट किया। अब बिल्कुल इसी के बराबर जब हमें रखना होगा तो देखिए यहाँ पे इसके बिल्कुल बराबर से हम इसको एडजस्ट कर सकते हैं ग्रिड लाइंस का यूज़ करके। अब व्यू पे जाके देखिए जब ग्रिड लाइंस हम यहाँ से हटाएंगे तो दोनों शेप बिल्कुल बराबर पे सेट हो गए। तो ये यूज़ है हमारा ग्रिड लाइंस का।
तो यहाँ पे हम ग्रिड लाइंस लगा भी सकते हैं और हटा भी सकते हैं। तो अब फ़िलहाल हम इसको यहाँ पे डिलीट कर देंगे। अब इसके बाद देखिए क्या आता है, नेविगेशन पेन आता है। तो जब नेविगेशन पेन पेन यहाँ पे आ जाएगा तो देखिए लिख के आ रहा है सर्च डॉक्यूमेंट, कि आपको अपने डॉक्यूमेंट से रिलेटेड कुछ भी सर्च करना है तो आप यहाँ पे सर्च कर लीजिए। जैसे हमने बोला लुक कहाँ पे लिखा है, तो यहाँ पे हमने लुक लिखा और देखिए जैसे ही हमने एंटर किया तो हमारे डॉक्यूमेंट पे जहाँ जहाँ पे लुक है वो उन सब जगह को हाईलाइट करके दे देगा। देखिए सबको हाईलाइट करके दे रहा है। तो ये नेविगेशन पेन है, इसको यहाँ से क्लोज कर देंगे। इसके बाद देखिए हमारे यहाँ पे जूम आता है। जूम पे हम जाके क्लिक करेंगे तो कितना जूम हो, बाय डिफ़ॉल्ट हमारा हंड्रेड परसेंट पे रहता है। आप यहाँ से भी इसको सेट कर सकते हो। यहाँ पे देखिए ये बिल्कुल नीचे, इसको भी यहाँ से सेट कर सकते हैं। आप कहीं से भी सेट करिए। अगर हम 200 पे जाके क्लिक करेंगे और ओके करेंगे तो देखिए 200 पे कितना बड़ा पेज हमारा यहाँ पे दिखता है। ये 200 परसेंट है। आपको 100 करना है, डायरेक्टली आप 100 यहाँ से कर दीजिए तो ये 100 परसेंट हो गया। अभी देखिए वन पेज पे हमें जब देखना होगा तो इस तरीके से देगा। वन पेज में शो तो करा, लेकिन आप देखिए यहाँ से व्यू इसका क्या है, कम हो गया, 43 परसेंट है। हमको बढ़ाना है, 100 परसेंट करना है, तो हमने यहाँ से 100 परसेंट कर दिया। तो देखिए यहाँ से हमारा 100 परसेंट हो गया। आप यहाँ से भी 100 परसेंट कर सकते हैं। वन पेज पे आपने देख लिया, मल्टीपल पेजेस हमें देखना है तो यहाँ पे देखिए मल्टीपल पेजेस पे इस तरीके से है। तो देखिए यहाँ पे थ्री पेज हमारे आ गए। अगर हमारे और पेज होते तो इसके नीचे फिर एक लाइन हमारी स्टार्ट हो जाती। तो ये मल्टीपल पेजेस एक बार में आप कई पेज देख सकते हैं। अगेन इसको 100 परसेंट पे जब क्लिक करेंगे तो देखिए हमारा पेज इस तरीके से नॉर्मल आ जाएगा। अब आती है बात पेज विड्थ की। देखिए विड्थ यहाँ पे बढ़ जाएगी पेज की सिंपल, तो देखिए हमारे पेज की विड्थ यहाँ पे बढ़ गई है। फिर इसको नॉर्मल करना है, फिर 100 परसेंट पे क्लिक कर देंगे तो देखिए नॉर्मल हो गया। अब देखिए इसका नया ऑप्शन है न्यू विंडो। तो यहाँ पे कंटेंट थोड़ा हम कम कर देंगे जिससे आपको समझ में आ सके डिफरेंस। यहाँ पे कंट्रोल ए से हमने डिलीट किया और थोड़ा सा टेक्स्ट यहाँ पे रखेंगे। तो जैसे हमारा ये टेक्स्ट है, अब ये न्यू विंडो जब हम करेंगे तो सेम कंटेंट के साथ हमारी विंडो यहाँ पे ओपन हो गई। देखिए अभी तक हमारा क्या डॉक्यूमेंट वन लिख के आ रहा था, अब क्या आ रहा है वन कोलन टू के दूसरा डॉक्यूमेंट। आपको देखना है कि पहला वाला कहाँ है, तो आप यहाँ पे देखिए चेक करेंगे, हम इस पे जाएंगे तो फर्स्ट वाला हमारा ये है। देखिए वन कोलन वन पहला वाला ये है। अब जब सेम कंटेंट के साथ नई विंडो ओपन हुई है तो कुछ भी यहाँ पे हम चेंज करेंगे। जैसे हमने यहाँ पे लिखा हेलो, तो जो दूसरी विंडो हमारी ओपन हुई है हम यहाँ से चेक करेंगे इस पर, तो देखिए इसमें भी ऑटोमेटिक हमारा टेक्स्ट ऐड हो गया है।
तो इस तरीके से देखिए इस पर भी हमारा कंटेंट ऐड हो रहा है। अब वापस अपने पेज पे हम यहाँ पे आ जाएंगे। अब अरेंज ऑल पे क्लिक करेंगे तो देखिए दोनों विंडो एक साथ दिख रही हैं। ये वन कोलन वन है और ये वन कोलन टू है। जब इस पर क्लिक करेंगे तो देखिए ये वाली विंडो हमारी एक्टिव हो गई और इस पर जब क्लिक करेंगे तो ये वाली एक्टिव हो गई। तो दोनों एक साथ देखिए हमारी एक्टिव है। इसको यहाँ पे क्लोज़ करेंगे और इसको यहाँ पे मैक्सिमाइज़ कर लेंगे। इसके बाद ऑप्शन आता है स्प्लिट। स्प्लिट करने का मतलब ये है कि आप अपने डॉक्यूमेंट को कहीं से भी स्प्लिट कर सकते हैं। तो जब हम स्प्लिट कर देंगे तो एक ही टाइम पे हम दो सेक्शन अपने पेज के देख सकते हैं। मान लीजिए आपको बिल्कुल टॉप का देखना है और उसी टाइम आपको बिल्कुल बॉटम पे भी देखना है कि वही लाइन या कुछ भी टेक्स्ट आपको सेम कंटेंट रखना है, तो एक ही टाइम पे दो सेक्शन आप देख सकते हैं। किस तरीके से हम स्प्लिट पे आए और यहाँ पे जहाँ से हमने स्प्लिट किया यहाँ से देखिए मान लीजिए हमारी जो विंडो है स्प्लिट हो गई। अब जब इस पर क्लिक करेंगे तो जहाँ पर भी इसको रोकेंगे, जैसे हमने स्टार्टिंग पे रोका, और जो ये वाली है इसको बिल्कुल बॉटम पे लेके आ गए लास्ट में। तो एक ही टाइम पे देखिए दो सेक्शन आप देख पा रहे हैं। तो ये हमारा स्प्लिट का ऑप्शन है। अगर आपको ये स्प्लिट हटाना है तो आप रिमूव स्प्लिट कर दीजिए, तो जो आपने स्प्लिट किया है वो रिमूव हो जाएगा। अब इसके बाद आता है स्विच विंडो। अभी देखिए हमने दूसरी विंडो यहाँ पे जैसे ओपन करी थी न्यू विंडो से, न्यू विंडो से दूसरी विंडो हमारी ओपन हो गई। व्यू पे आए। अब आपको स्विच विंडो का जो यहाँ पे व्यू साइड बाय साइड करेंगे तो देखिए साइड बाय साइड शो करेगा। जिस तरीके से आपको शो कराना होगा उस तरीके से आपको ये शो करा देगा। और यहाँ पे देखिए जो स्विच विंडो है, स्विच विंडो पे करेंगे, अभी तक हम यहाँ से जा रहे थे किस विंडो पे हमें जाना है, इस पे जाना है या फिर पहली वाली विंडो पे वर्क करना है, तो यहाँ से भी हम स्विच कर सकते हैं। और या फिर यहाँ पे हम जाके स्विच विंडो पे जैसे सेकंड पे जाना है तो हम सेकंड पे आ गए, तो जहाँ पे भी हमें जाना होगा यहाँ से हम कर सकते हैं। और इसके बाद हमारा ऑप्शन आता है माइक्रोज़ का। माइक्रोज़ का ऑप्शन जो है काफ़ी अच्छा है कि कुछ भी अगर आप वर्क करते हैं तो जैसे आप कॉपी पेस्ट करते हैं लेकिन आपने कुछ कॉपी करके रखा, आपने सिस्टम बंद कर दिया, तो वो कॉपी जो आपने किया वो तो आपका टेक्स्ट चला गया, लेकिन उसकी जगह भी माइक्रोज़ है जो माइक्रोज़ यूज़ कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे हमको कुछ भी रिकॉर्ड करना है, आप ऑडियो रिकॉर्ड करते हैं, वीडियो रिकॉर्ड करते हैं, इसी तरीके से आप अपना वर्क भी रिकॉर्ड करके रख सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे हम माइक्रोज़ पे जाएंगे, रिकॉर्ड माइक्रो पे आएंगे, रिकॉर्डिंग कर रहे हैं तो कुछ नाम देना पड़ेगा, जैसे कोई फाइल सेव करते हैं तो आप उसका नेम देते हैं, तो वैसे ही माइक्रो रिकॉर्ड करने के लिए माइक्रो का नाम देना पड़ता है। तो जैसे हमने ए दे दिया और यहाँ पे हमने ओके कर दिया। तो अब देखिए जहाँ पे आपका कर्सर होगा वहाँ पे देखिए आपको कैसेट का साइन दिख क्या रहा है, मतलब ये रिकॉर्ड हो रहा है माइक्रो। अब कुछ भी आपको रिकॉर्ड करना है तो आप यहाँ से कर सकते हैं। जैसे हमने नॉर्मल नंबर ही ले लिए, हमने इतना रिकॉर्ड करके रखा, इतनी हमें रिकॉर्डिंग करनी थी। अब माइक्रोस पे जाएंगे, स्टॉप रिकॉर्डिंग, कि बस हमें इतना ही स्टॉप कर दीजिए, इतनी ही रिकॉर्डिंग करनी है। अब नेक्स्ट टाइम आपको कहीं पे भी ये रन कराना होगा, आपको यही कंटेंट की ज़रूरत है, तो आप अपना कर्सर बस वहाँ पे रखिए और माइक्रोस पे यहाँ पे देखिए हम क्लिक कर रहे हैं, तो यहाँ पे व्यू माइक्रो पे आएंगे तो जो माइक्रो आपके सिस्टम पे आपने सेव किए होंगे वो आपको शो करेगा। आप एक से ज़्यादा माइक्रो भी बना सकते हैं। रन करेंगे तो रन हो जाएगा, स्टेप इन्फो पे उसकी कोडिंग शो करेगा, एडिट करना है किसी भी तरीके की और यहाँ पे डिलीट करना है तो डिलीट हो जाएगा। तो जैसे हमें इसको रन कर, करना है तो हमने इसको सेलेक्ट किया और यहाँ पे हमने रन करा दिया, तो देखिए यहीं पे ऑटोमेटिक हमारा वो टेक्स्ट आ गया। तो ये हमारा है माइक्रो का ऑप्शन। तो जितनी बार हमें ज़रूरत होगी हम उतनी बार इसको यहाँ पे रन करा सकते हैं। तो देखिए जितनी बार चाहें उतनी बार हम इसको रन करा सकते हैं। तो ये हमारा है माइक्रो का ऑप्शन। और अगर आपको यहाँ पे माइक्रो डिलीट करना है तो यहाँ पे आप माइक्रो डिलीट भी कर सकते हैं। यहाँ पे हमने अपनी माइक्रो को डिलीट कर दिया है। अब इसके बाद क्या है, ये देखिए प्रॉपर्टीज़ का ऑप्शन है। प्रॉपर्टीज़ का मीन्स ये है कि आपके डॉक्यूमेंट की पूरी इन्फॉर्मेशन आपको मिलेगी। हम यहाँ पे क्लिक कर रहे हैं तो देखिए साइज़ इसका जो है नॉट येट सेव्ड, कि अभी सेव ही नहीं है तो उसका साइज़ नहीं बता रहा। कितने पेज हैं, दो पेज हैं, कितने वर्ड्स हैं, टोटल एडिटिंग टाइम कितना टाइम इस पे दिया गया है, 22 मिनट्स दिए गए हैं। तो इस तरीके से जो पूरी इस पे एडिटिंग का है सब कुछ इसकी डिटेल प्रॉपर्टीज़ पे जाके आप चेक कर सकते हैं। तो ये था आज हमारा कंप्लीट व्यू टैब और आज से हमारा MS Word 2019 कंप्लीट हो गया है। अब इसके बाद हम एक्सेल की सीरीज स्टार्ट करेंगे। तो अगर आपको एक्सेल की कंप्लीट नॉलेज चाहिए तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए, जिससे आपको न्यू वीडियो को नोटिफिकेशन मिले। और बात आती है कि MS Word के जो असाइनमेंट हैं, असाइनमेंट ऑलरेडी मैंने बहुत सारे अपलोड करके रखे हैं, तो आप वो असाइनमेंट बना के अपनी प्रैक्टिस कर सकते हैं कि आपको वर्ड काफ़ी अच्छे से आ सके। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।